लता मंगेशकर का मंदिर बन चुका है।
मुझे भी बहुत अच्छी लगती है मुझे ये।
कॉफ़ी टेबल से लेकर दीवारें, वार्डरोब, यहाँ तक कि सोफे पर बैठना चाहेंगे तो लता दीदी वहाँ पहले से ही विराजमान दिखेंगे।
लता जी मैं हूँ।
गौरव महज छह साल के रहे होंगे जब उन्होंने लता मंगेशकर से जुड़ी हुई चीज़ें इकट्ठा करना शुरू किया। उन्होंने लता दीदी के संघर्षमय जीवन से प्रभावित होकर उन्हें अपना गुरु माना और फिर उन्हें भगवान बनाकर अपने घर में उतार लिया।
मुझे भी बहुत अच्छी लगती है मुझे ये।
अलग है ना बिल्कुल।
जी हाँ।
वो भी जैसे वीडियो।
सबसे पहले तो मैं सभी को शुभकामनाएँ दूँगा कि पूज्य लता जी को डॉटर ऑफ नेशन का अवार्ड दिया जा रहा है, जो बहुत ही गर्व का विषय है पूरे भारत के पूरे संपूर्ण विश्व पटल के लिए। संभवतः यदि मेरे विषय में भी, मेरे विषय से आशय है कि यदि इस कार्य को लेकर के कहा जाए तो ये मैं कहूँगा 1988 से या 89 से ये प्रारंभ है। और उद्देश्य मात्र केवल इतना है कि पूज्य दीदी को लेकर के जो एक गायन का जो उनका क्षेत्र है, उसके अलावा जो उन्होंने के जीवन का संघर्ष है और उसको वो पार करती हुई आज जिस ऊंचाइयों पर वो बैठी हुई हैं और निरंतरता लिए हुए हैं, वो जनता के सामने आए, युवा वर्ग जागरूक हो इस चीज़ को लेकर के कि शॉर्टकट में मिली सफलता कभी सफलता नहीं रहती है। एक अथाह संघर्ष के बाद में कोई व्यक्तित्व या किसी व्यक्तित्व का निर्माण होता है और यदि उसमें लता जी मेरे गुरु के रूप में हैं, यदि मैं थोड़ा सा भी अपनी गुरु दक्षिणा के रूप में उनके समक्ष ही रख पाया तो जीवन धन्य होगा। तो व्यक्तिगत मेरी खुद की साधना और गुरु के प्रति स्नेह, और दूसरा देश के लिए यदि भावी पीढ़ी को मैं कुछ दे पाया तो मैं अपना जीवन धन्य समझूँगा।
मेरे विचार से शायद ये आठ दस साल के रहे होंगे, क्योंकि घर में भी हम लोगों को ज़रा थोड़ा संगीत का भी शौक़ था। दूसरा जैसे अच्छे व्यक्तित्व हैं, उनके संबंध में भी हम लोग इंटरेस्ट रखते थे कि कैसे उनकी तरह बना जाए या क्या उनमें गुण है, कुछ हम चीज़ सीख सकें। तो और समर्पण की ये बात है कि इनको उनसे शौक़ रहा, लगाव रहा और इसी चीज़ को ये लोग आगे बढ़ाते चले गए। हर इंसान का कुछ ना कुछ शौक़ होता है, तो वही इनको भावनाएँ आई कि मैं दीदी के संबंध में पूरी जानकारी डिटेल जितनी कर सकता हूँ वो मैं लूँगा।
तो यहाँ किताबें हैं, कैसेट्स हैं, तस्वीरें हैं और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनके बारे में खुद लता मंगेशकर नहीं जानती होंगी। वो सारी चीज़ें इस घर में गौरव ने संजो रखी हैं। एक तरह से कहें कि ये पूरा घर लता मंगेशकर का ही घर है, एक मंदिर की तरह है। और ऐसे में केंद्र सरकार लता मंगेशकर को जो पुरस्कार देने जा रही है, वो अवार्ड उनकी साधना के चरणों में एक फूल की तरह है। कैमरा सहयोगी सानू के साथ मैं नरेंद्र, Bharat Samachar, Meerut.
और इस खबर के साथ इस बुलेटिन में फ़िलहाल के लिए इतना ही। नमस्कार।